कि एलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का एक बार आपके अपने चैनल क्रिएट वेल्ट भी तभी के साथ तो आई होप आज इंज्वाय कर रहे होंगे छुट्टियां आप लेकिन हम आप लोगों के लिए सुबह से थोड़ी बहुत मेहनत कर रहा हैं और कुछ चीजे थी म मैं काफी देख रहा हूं कि यस बैंक के बारे में एक बार आप लोगों के रिक्वेस्ट पर हमने उसके बारे में डिटेल एनालिसिस की ती और अभी कौटर टू सेप्टमबर कौटर टू का रिजल्ट आने के बाद काफी रिक्वेस्ट आ रही हैं जैसे कि बहुत सारी वी इसका था प्रॉफिट कितना जंप किया क्यों किया एक टेटेल में जानेंगे उसका टेकनीकल देखेंगे टेकनीकली जो सेटप बन रहा है वो ग्या ठारब रुपय तक जा सकता है और कितना टाइम ले सकता है उसका स्टॉप लोगा किस श्टॉप लोज के साथ हम उसमें की लें एक अच्छे गेन के लिए तो सब कुछ जानेंगे और इसमें हम और भी दो से तीन सेर्स हैं जिनकी काफी उन तो वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो आये फिर स्टार्ट करते हैं यस बैंक यस बैंक का आप देखोगे रजेल्ट आया उसके बाद विचारा ठंडा ही पड़ा रहा तो अभी यस बैंक आप देखोगे यहां दिखा करा कि रिपोर्ट 74.3 परसेंट यर यर जो ग्रोथ है नेट प्रॉफिट में 225 करोड का तो अब भी दिक्कत क्या है कि इसको आया तो है लेकिन आप यहां पर देखो ना लेंडर नेट इंट्रेस्ट इंकम इंदा क्वाटर हावेवर फेल 23.4 परसेंट ऑन येर तुरेस 1512 क करोड़ का वीच्वाज विलो एनालिस्ट एक्सपेक्टेशन जो में बैंकों का कहां से अर्निंग होती है इंट्रेस्ट से वह याँ 23.4 परसेंट डाउन है तो आप सोचो ना फिर आया कहां से पैसा यार देखो इनके दीरे-दीरे रिकाबरी और यह सारी चीज़े हो रही रहां है तो यह चीज है कि बाकी आप देखोगे तो इनके प्रोवीजन में भी अच्छा कासा दिकलाइन हुआ है ठीक है डिकलाइन से टीकलाइन हुआ है यह भी बहुत ही पॉस्टिफ चीज है उसके बाद यहां भी आप देखोगे तो जो है रिष्यों के मिन 5.5 करने को हमें मिली यह अच्छा है एंपीए कम हो रहा है तो तो अगर वेराल देखा जाए तो सारी चीजे ठीक है लेकिन जो सबसे बड़ी समझ्या आ रही है और यहां पर आ रही है इसलिए मार्केट ने इसको रियक्ट नहीं किया क्योंकि में जहां से इनका पैसा आना है वह चीज तो डिकलाइन हो रही है वहां पर गिरावट है तो मार्केट को भी यह चीजे हम एक बार इसका अभी इसकी डिटेल्स आजाएगा पूरा सारी चीज आई नहीं इसका इसका इंकम जो है वह कहां से जनरेट ही कैसे आई तो वह भी हम एक बार डिसकस करेंगे तो हम यह एक चार्ट ओपन किये हुए हैं कि हम जैसे कि पहले भी जब हम इसको डिसकस किया तो यह साथ 12 रुपए के आसपास में यह ट्रेट कर रहा था तो अभी इसमें एक देखोंगे तो एक अच्छा पैटर नहां पर बन रहा है एक सोल्डर एक बड़ा सा यह कप और यह हैंडल अब यह इसको ब्रेक आउट देके और यह है कि इस लेवल को सपोर्ट कर रहा है यहां पर तो उम्मीद करते हैं कि अगर मार्केट थोड़ी ons की तेजी भी यह तो अगर यह तेजी बनी रहती है तो यहां से हम देख लेते हैं यह टारगेट की निकल ओ कर रहा है तो अभी जो रिसेंट हमारा टार्गेट निकल क्या रहा है 23 परसेंट जो की 18 रुपए का ये टार्गेट निकल क्या रहा है और ये 18 रुपए एचीव होकर ही रहेगा क्योंकि इसमें रिटेलर बहुत ही अच्छा गाजा कूदे हुए और रिटेलर ऐसे सेरों को भाई गॉट कहां पहुंचा रहे हैं कि हमने कई ऐसे सेरों में हम देख चुके हैं उसके बाद अगर ये इसको सक्सेस्फुली होल करता है ब्रेक कर लेता है ये 18 रुपए का लेवल सस्टेंड करता है फिर जो इसका नेक्स टार्गेट होगा सेरों का होगा 2021 का सब्सकराइब यहांसे पर धार नि어 करता है वह उपार करता है तो टाइम लेग होगए रातो रात मत ian यहां पर 24 परसेंट रिटर्न का यह इस त्रेंड को भी इस ट्रेंड को भी फॉलो कर रहा हूं ओर बार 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 इसको सपोट ले रहा है फिर से इसने यहीं पर सपोट लिया है तो यह अपना मुझे लगता है कि y product यह पैटर्न यह फॉलो करेगा और यह टार्गेट हमें एचीव करवाएगा अच्छा वन डे के चार्ट पे एक बार हाँ अब काम की बात सुन लो भाई जो काम की बात है वह आप लोगों को जो इस्टॉपलोस लेके चलना है वो बारा रुपे पचास पैसे का इस्टॉपलो लेके चलना है बार रुपे चालीस पैसे के नीचे अगर आता है तो निकली जाना है इसमें से वही बेहतर है बारुपे 40 पैसे का इस्टॉपलोस लेके और इसमें हम पोजीशन बनाangen अच्छा बहुत अगर टोड़त सा एतो इस्टॉपलोस रो को टेम कों इसमें यही है 18 रुपए 19 रुपए के टार्गेट के लिए वन डे के चार्ट पे भी देख लो यह वन आवर का चार्ट पे आप देखिए जो रेश्टेंस का काम कर रहा था निकलने नहीं दे रहा था इसको जो इतना यह लंबा टाइम लिया था इसमें आपको एक जो मैं काभी वीडियो में डिस्कस करता हूं यहां पर आपने एक सार फॉल देखा था यहां पर प्राइस एक्षन कितना बड़ियां काम कर रहा है देख रहा हो सार फॉल आया सड़नली अप गया उसके बाद यह एक जो कि हम इसको अपना बेक आउट लेबल मानते हैं वो इसी रेंज में यह एक कंसोलडेट हो रहा था देख रहा हो और जैसे ही इस ने इस रेंज से निकला उसके बाद आप देख रहो हो रिटेस्ट किया निकला रिटेस्ट किया और इसी रेंज को यहां पर सपोर्ट दे दे रहा है तो यहां से लगता है यहां हमें 24 परसेंट का रिटर्न यहां से दे सकता है तो बाकी आप लोग अपना खुद का अनालेसिस करिए और देखिए और रेजल्ट ठीक ठाक है बहुत ही बेटर नहीं कहेंगे तो ऐसी न्यूजों पर मत जाईए ऐसे फवाहों पर औ जाएगा ऐसा कुछ होने वाला नहीं है तो प्रेंट्स ध्यान से देखिए गाई इसको और आइए एक बार कुछ सेर्स हैं उसके बारे फटबर चार्ट देख लेते हैं यह भंगरिया इंडश्ट्री का चार्ट हमने उपन किया हुआ है अभी यह जो होल्ड कर रहा है 275 प बना था यह देख रहा हो आप यह देखोगे तो एक अच्छा पैटर्न बना हुआ था कि यह कपने अंडल बना हुआ था कि जैसे कि हम कहते हैं कि जितना बड़ा कप उतना बड़ा टार्गेट यह लगवग अपने टार्गेट को एचीब किया था 20 परसेंट देख रहे हुआ आप टार्गेट को इसने एचीब किया था बना दू यहां आप लोगों को तुला तो इसने अपने target को achieve किया था फिर से इसने री-test किया और मुझे फिर से यह बहुत ही अच्छे से इतनी market में weakness होने के बाद भी इतनी गिराओट में बहुत ही अच्छे से sustain कर रहा है तो इसमें नजर बना के रखिए और इसमें एक अच्छी opportunity हमें देखने को मिल सकती है जैस 340 के लेवल फिर से जाता हुगा दिखेगा करना से 20 परसेंट का हमें सीधा सीधा गेन दिखरा है ठीक है प्रेंट्स तो यह था बाकी और भी जो सेयर्स हैं कल हम उस पर डिटेल इनालिसिस करेंगे कुछ सेयर्स हैं जो बहुत ही बढ़िया सेट अप है उन पर हमें नजर ऐसलिए में झाया झाता हो प्रुट है त़ लेवल सेट हैं क degenerडल सेयर्सितां हैं